पी एच यू कबसे अलग बार आता है वो बार बार आने की आशा लेकर जाता है और क्यों नहीं आखिर ये वही धर्ती है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहां के कंड कंड में साई बसते हैं और मानता भी यही है कि जहां साई है बेशक वहीं शिर्डी है शिर्डी था और शिर्डी ही रहेगा वैसे भी शिर्डी और साई बाबा एक ही सिक्के के दो पहलू है दुनिया के लिए शिर्डी मतलब साई और साई मतलब शिर्डी लेकिन अचाना के एक बयान ने साई और शिर्डी को सुर्खियों की बजाए विवादों में ला दिया है और ये विवाद महराश्ट के मुख्यमंत्री उद्धोड ठाकरे के बयान से उठा है दरसल हाल ही में उद्धोड ठाकरे औरंगाबाद गया जहां उन्होंने एक सभा के दौरान कहा परभणी जिले के नजदीक पाथरी गाउं में जस जगा साई बाबा का जनम हुआ था वहां के विकास के लिए हम सौ करोड रुपे देंगे और पाथरी गाउं में इस प्रोजेक्ट को अमल में लाया जाएगा मुख्यमंत्री ठाकरे के इस एलान के बाद पाथरी गाउं के लोगों में खुशी का माहौल था लेकिन ठाकरे के इस बयान ने अहमद नगर जिले में इस्थित शेडी के लोगों को नाराज और आक्रोशित कर दिया शेडी के पंचायत ने एलान कर दिया है जब तक सरकार ये साफ नहीं कर देती कि पाथरी में जनमस्थान होने के कारण ये विकास से कारण नहीं किया जा रहा है तब तक शेडी शेहर रविवार से अनश्चित काल के लिए बंध हो रहा है हाला कि शेडी आने वाले भग मंदिर में साई बाबा के दर्शन कर सकते हैं लेकिन शेहर में आश्रम, दुकाने, होटल, वाहन सभी बंध रहेंगे और दुनिया भर के श्रधालूओं को कोई दिक्कत न हो इसे देखते हुए दो दिन पहले ही शेडी बंध का संदेश दिया जा रहा है दरसल शेडी के लोगों का मानना है कि जिन साई बाबा ने शेडी आने के बाद कभी अपना असली नाम, गाउं, जाती, धर्म, कुछ भी नहीं बताया वो सभी धर्मों के लिए सर्वधर्म संभाव के प्रतीक बने आज उनके बारे में इस तरह की गलत जानकारी दी जा रही है वैसे माननेता है कि साई बाबा साल 1854 में पहली बार शेडी में दिखाई दिये तब उनकी उम्र करीब 16 साल थी कहा जाता है कि खंडोबा मंदिर के पुजारी ने उन्हें पहली बार आओ साई कहकर बुलाया और तभी से शेडी के फकीर साई बाबा बन गए बहरहार जिसकी जैसे शद्धा रही किसीने साई बाबा को फकीर, किसीने साधू, किसीने संध तो किसी ने भगवान मान कर पूजा साई बाबा भी शद्धा, सबुरी, समर्पन और प्रेम के प्रतीक बन जिंदगी भर इसी को जीए और लोगों को इसी तरह जीना सिखाते रहे क्योंकि यही सच है, शास्वत है लेकिन आज उसी साई बाबा के जन्मस्थान को लेकर सत्ता और सियासी गलियारे से आए एक बयान ने बिवात खड़ा कर बहस छेड़ दी है हाला कि उमीद यही है कि इसका समाधान भी यहीं से आएगा